हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे chapter number ten transport and communication के बारे में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और हमारा पहला क्वेश्चन है आपके सामने। आ, कुछ इंट्रोडक्शन भी बता देता हूँ। पहले है टेस्ट स्किल्स, इसमें किस टाइप के क्वेश्चन हैं ये हमें जानना है। और यहाँ पे जो क्वेश्चन है evolution of transport and communication, किस तरीके से ट्रांसपोर्ट बढ़ा, कम्युनिकेशन बढ़ा, इनके बारे में हमें पढ़ना है, क्या क्या चेंजेस आए पहले से आज तक के बीच में। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, किस कौन कौन से ट्रांसपोर्ट हैं, किस तरीके से हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। और उसके बाद है मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन। इन सभी ती, तीन चीज़ों के बारे में पढ़ना है, तो काफ़ी क्वेश्चन है। तो 25 क्वेश्चन है, इन 25 क्वेश्चंस को हमें पढ़ना है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले है which of the following is an audio visual means of communication. तो हमें ये बताना है कि इसमें ऑडियो विजुअल कम्युनिकेशन कौन सा है। ऑडियो का मतलब होता है जिसमें आवाज़ हो, विजुअल का मतलब है जिसे हम देख सकें। तो ये है दोस्तों आपका टेलीविज़न। देखिए टेलीविज़न में मान लीजिए आप मूवी देख रहे हैं तो मूवी में आपको पिक्चर भी दिखता है और साथ ही साथ उसमें ऑडियो भी आता है, यानी कि आवाज़ भी आती है, ठीक है। तो इसमें पूछा था कौन सा है, तो ये है टेलीविज़न। अगला है question number second, who is known as the father of railway. तो फादर ऑफ रेलवेज के नाम से हम किसे जानते हैं, तो हम जानते हैं जॉर्ज स्टीफेंसन को, ठीक है। चलिए, न्यूटन ने क्या बताया था, ग्रेविटी के बारे में बताया था कि कोई भी चीज़ अगर आप गिरती है तो वो हमेशा नीचे जाती है। क्यों? क्योंकि एक फोर्स लगता है जिसे हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, और इसी ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से हर चीज़ क्या होती है, ज़मीन पे गिर जाती है, ठीक है। एल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ठीक है। एक फार्मूला दिया था E equal to M C square, ठीक है। ये आप पढ़े होंगे कहीं ना कहीं या देखे होंगे, अभी हो सकता है बड़े क्लासेस में पढ़ें, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके सामने, which of the following the longest highway in India. तो इंडिया का सबसे लंबा हाईवे कौन सा है, तो ये है एन एच फोर्टी फोर। तो एन एच का मतलब होता है नेशनल हाईवे, ठीक है ना। क्या होता है, नेशनल हाईवे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो एन एच फोर्टी फोर है ये किसको जोड़ता है, तो देखिए ये जोड़ता है आपको श्रीनगर को। श्रीनगर को कहाँ से जोड़ता है, कन्याकुमारी से। अब श्रीनगर आपका कहाँ पे है, जम्मू में है, यानी कि इंडिया के सबसे नॉर्थ में है। और कन्याकुमारी आपका इंडिया के सबसे साउथ में है और ये आपका है तमिलनाडु में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। इसमें कुछ और चीज़ें जानते हैं, जैसे अभी यहाँ पे है एन एच एट्टी, तो एन एच एट्टी जो है ये आपको किसको किसको जोड़ता है, बिहार को और वेस्ट बंगाल को जोड़ता है, ठीक है। तो बिहार में कहाँ से जोड़ता है, अरवल को, और वेस्ट बंगाल में जोड़ता है किसको, फरक्का को।
इस सिटी को ये जोड़ता है। अब देखिए यहाँ पे और हैं एन एच फोर्टी एट के बारे में पढ़ते हैं तो एन एच फोर्टी फोर आपको किसको जोड़ता है? ये जोड़ता है आपको दिल्ली को चेन्नई से, दिल्ली को चेन्नई से। तो दिल्ली आपका नॉर्थ में है और चेन्नई आपका पूरा पूरा साउथ में है। एन एच फोर्टी फोर्टी जो है ये किसको जोड़ता है? ये दो स्टेट को जोड़ता है, आंध्र प्रदेश टू तमिलनाडु, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं question number four, Panama canal links Pacific Ocean to the. देखिए पनामा कैनाल जो है वो प्रशांत महासागर यानी कि पैसिफिक ओशियन को किस ओशियन के साथ जोड़ती है? तो इसका नाम है अटलांटिक ओशियन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है रेड सी और मेडिटेरेनियन सी, तो रेड सी और मेडिटेरेनियन सी जो है आपका, इसको कौन सी कैनाल जोड़ती है? तो इसका नाम है द सुएज कैनाल। क्या नाम है? The Suez canal. तो सुएज कैनाल किसको किसको जोड़ती है? रेड सी और मेडिटेरेनियन सी को। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने question number five, invention of dash brought the first ever revolution in the history of transportation. तो ट्रांसपोर्टेशन में सबसे बड़ा रिवोल्यूशन क्या था? तो ये था व्हील यानी कि पहिया। क्यों था? क्योंकि देखिए पहले लोग क्या करते थे कि व्हील बना नहीं था तो लोग सामानों को सरका के, मतलब कि सरका के ही लेके जाते थे, जिसमें इनको बहुत ही ज़्यादा मेहनत पड़ती थी, ठीक है। बाद में इन्होंने क्या हुआ, देखिए पहिए की खोज कैसे हुई, ये जब एक आदमी था, ये लकड़ी का एक टुकड़ा था, ठीक है ना, जिसे लॉक कहते हैं, तो इसने क्या किया कि इसको इस तरीके से लुढ़काना शुरू किया तो ये इस तरीके से चलने लगा। तो इसने सोचा कि अगर मैं जो हम हमारी गाड़ी है उसमें भी अगर मैं इसे गोल तरीके का पहिया लगा दूँ, ठीक है, इसको काट के लगा दूँ तो क्या होगा, गाड़ी जो है इनकी वो और आराम से चलने लगेगी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, यहाँ से इसको काटा और वहाँ पे लगा दिया अपनी गाड़ी में, ठीक है। तो इनके यहाँ से ही व्हील की इन्वेंशन होती है, ठीक है। चलिए अब जितनी भी व्हीकल्स हैं आज वो सभी की सभी क्या हैं, व्हील्स पे ही चलती हैं, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा व्हील, ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट इवोल्यूशन था ये, इन्वेंशन था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, which of the following airports in western part of the world, यानी कि दुनिया में सबसे वेस्टर्न पार्ट। देखिए ये है आपका ईस्ट और ये है आपका वेस्ट, ठीक है ना। तो अर्थ आपकी जो है, अर्थ मान लीजिए ये है, तो अर्थ के सबसे वेस्ट पार्ट में सबसे वेस्ट पार्ट का एयरपोर्ट कौन सा है, तो इस एयरपोर्ट का नाम है हार्ट्सफील्ड जैक्सन एटलांटा एयरपोर्ट। तो ये एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है, तो ये है यूएसए में, ठीक है। इंदिरा गांधी एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है, इंडिया में, और ये है दिल्ली में, ठीक है। फिर है आपका बीजिंग, बीजिंग कैपिटल एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है, चाइना में, ठीक है ना, चाइना की कैपिटल बीजिंग वहाँ पे है। और कंसाई एयरपोर्ट, तो कंसाई एयरपोर्ट कहाँ पे है, तो ये है दोस्तों जापान में, कहाँ पे है? जापान में, ठीक है। जापान के किस सिटी में है? ओसाका सिटी में है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। सेवन नंबर क्वेश्चन है which of the following is an audio means of communication. Audio means of communication का मतलब ये है कि जब जब आपका कम्युनिकेशन चलता है तो जिसमें सिर्फ और सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है, तो ये है आपका टेलीफोन। क्या है? टेलीफोन। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमारे सामने क्या है? क्वेश्चन नंबर एट है which of the following was not in use the olden days to convey message. इसका मतलब ये है कि पुराने समय में हम किससे मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह हम नहीं भेजते थे। तो देखिए स्मोक सिग्नल्स, जैसे मान लीजिए आप खतरे में हैं तो लोग स्मोक यानी कि धुआँ करते थे आग जला के। और होमिंग पिजन्स, होमिंग पिजन्स का क्या काम था कि इन्हें लेटर्स या कोई मैसेंजर की तरह इन्हें यूज़ किया जाता था, ठीक है। और ह्यूमन मैसेंजर यानी कि जो दूत होते थे ये एक जगह से दूसरे जगह पे लोगों की बातों को पहुंचाया करते। तो तीनों हाँ, यूज़ किया जाता था। क्या यूज़ नहीं किया जाता था? एलिफेंट्स को यूज़ नहीं किया जाता था, ठीक है, मैसेज भेजने के लिए। फिर है nine number, which of the following road connect the India China. तो इंडिया और चाइना को कौन सा हाईवे कनेक्ट करता है? तो ये है हिंदुस्तान तिब्बत रोड, ठीक है। और ये आपका क्या है? नेशनल इंटरनेशनल हाईवे है। क्या है? International highway. इंटरनेशनल हाईवे क्या होता है? जो कंट्री को कंट्री से जोड़ता है उस रोड को हम कहते हैं इंटरनेशनल हाईवे, ठीक है। चलिए अब बाकी यहाँ पे जितने भी रोड हैं ये सब आपके कौ, कौन से रोड हैं? ये आपके इंडिया के अंदर हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ लेते हैं इनके बारे में भी। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में लिखा है हिंडन एलिवेटेड रोड। तो हिंडन एलिवेटेड रोड आपका कहाँ पे है? गाज़ियाबाद में है, ठीक है ना। तो गाज़ियाबाद आपका कहाँ पे है? यूपी में है, ठीक है। और ये कितना लंबा है? ये है टेन पॉइंट थ्री किलोमीटर। फिर है ईस्टर्न फ्रीवे। तो ईस्टर्न फ्रीवे आपका कहाँ पे है? मुंबई में है। कहाँ पे है? मुंबई में है। और इसकी जो लंबाई है ये है सिक्सटीन पॉइंट एट किलोमीटर। अगला है आपके पास एन एच फोर्टी फोर, जो सबसे लंबा हाईवे है। ये कहाँ से है? श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक, ठीक है। चलिए, यानी कि जम्मू को किससे जोड़ता है? मतलब इंडिया को नॉर्थ और साउथ में जोड़ता है ये रोड, ठीक है, ये हाईवे। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, which of the following roads build by the Sher Shah Suri. तो शेर शाह सूरी ने कौन सी रोड बनवाई थी? तो ये रोड है आपका ग्रैंड ट्रंक रोड, ठीक है। फिर है मिंटो रोड। मिंटो रोड आपका कहाँ पे है? दिल्ली में है, ठीक है, दिल्ली में है। आगे आते हैं फिर है किडगंज रोड। किडगंज रोड आपका कहाँ पे है? देखिए किडगंज रोड जो है ना आपका कई जगह पे हो सकता है, लेकिन वैसे अगर आप देखेंगे तो ये आपका दिखाएगा प्रयागराज में, ठीक है ना, प्रयागराज में। MG road, Mahatma Gandhi road, ये आपका कहाँ पे है? ये बेंगलुरु में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन। वैसे ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट था उसमें बस यही था कि शेर शाह सूरी ने बनवाया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है कि क्या है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा है a fax machine works through telephones line, तो बिल्कुल ठीक बात दे रखी है कि जो फैक्स मशीन वो टेलीफोन लाइन पे ही वर्क करती है, ठीक है। Morse code is coded language dots and crosses, नहीं क्रॉसेस पे ये वर्क नहीं करती है, ये वर्क करती है डैशेस पे, D A S H E S. तो यहाँ पे डॉट्स और डैशेस होते हैं मोर्स कोड में। फिर है तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट आपका क्या है, इनकरेक्ट दे रखा है। इंटरनेट पर the information of any top, internet पे आपको किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, बिल्कुल ठीक बात है। फिर है documentaries are short film that spread knowledge, बिल्कुल ठीक बात है। डॉक्यूमेंट वाली जो फिल्में होती हैं वो छोटी होती हैं, मतलब कि आधे घंटे की होती है, और ये आपको क्या करती हैं, अच्छा एक मैसेज आपके सोसाइटी में, ठीक है ना, आपको देती हैं, ठीक है। और अवेयरनेस फैलाने के लिए ये शॉर्ट डॉक्यूमेंट्स आपके बनाए जाते हैं। चलिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, which are the following is use to communicate with the large number of people at the same time, यानी कि जो ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हम बहुत ज़्यादा लोगों के पास एक ही बार में पहुंच सकते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, मास कम्युनिकेशन। क्या कहते हैं, मास कम्युनिकेशन का मतलब ये होता है कि जब पूरे कंट्री में हमें या पूरे दुनिया में किसी बात को बतानी हो तो उसे हम किस माध्यम की सहायता लेते हैं, तो उसे हम कहते हैं मास कम्युनिकेशन। तो इसमें न्यूज़पेपर और साथ ही साथ मैगजीन्स दोनों आती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर है थर्टी नंबर क्वेश्चन आपके सामने। थर्टी नंबर क्वेश्चन आपका क्या लिखा है, अनस्क्रम्बल वर्ड, तो ये बनेगा क्या, इंटरनेट। क्या बनेगा, इंटरनेट, ठीक है। अब देखिए इंटरनेट में करेक्ट क्या है ये आपको बताना है। पहला है with this help of message can be sent instantly from one part of the world, तो बिल्कुल ठीक बात यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। ऑप्शन बी भी पढ़ लेते हैं। It can only access through the smartphone, नहीं ये लैपटॉप में भी यूज़ हो सकता है। It does not help in e banking and shopping, क्या ये हेल्प नहीं करता ई बैंकिंग और शॉपिंग में? बिल्कुल हेल्प करता है, तो ये भी आपका क्या है, गलत दे रखा है। तो इसमें सही क्या है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर ए। क्या है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कि जापान में जो सबसे फास्ट ट्रेन चलती है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है बुलेट। क्या है, बुलेट, ठीक है। अब ये जो बुलेट ट्रेन है इसकी टॉप स्पीड क्या है, टॉप स्पीड क्या है? ये है 320 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, यानी कि बहुत तेज़ चलती है ये बुलेट ट्रेन, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन फिफ्टीन है आपके सामने। Select the incorrect match of the name of airport and city in which it is located. पहले है हीथ्रो एयरपोर्ट, तो हीथ्रो एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है? ठीक है, तो ये है दोस्तों आपका लंदन में। कहाँ पे है? लंदन में है, ठीक है। फिर है Charles de Gaulle airport Paris, बिल्कुल ठीक बात है, ये ये भी सही दे रखा है। अन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट चेन्नई, ये भी ठीक है। और John F Kennedy international airport ये न्यूयॉर्क में है, बिल्कुल ठीक बात है, न्यूयॉर्क आपका यूएसए में है, ठीक है। पेरिस कहाँ पे है? फ्रांस में है, ठीक है। अब देखिए सिंगापुर में या हीथ्रो एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है? सिंगापुर में। तो सिंगापुर का एयरपोर्ट क्या है? इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसका नाम है Changi airport, C H A N G I, Changi airport, ठीक है, चंगी एयरपोर्ट, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे गलत कौन सा दिए रखा था, तो ये आपका इनकरेक्ट मैच कौन सा था? ये था ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। हीथ्रो एयरपोर्ट लंदन में है, ना कि सिंगापुर में। चलिए आगे आते हैं, यहाँ पे है dash and dash are the most ancient means of the water transport. तो वाटर ट्रांसपोर्ट कौन से है? ये है रैफ्ट्स एंड कैनोस। देखिए रैफ्ट्स आपके क्या होते हैं, कैनियोस क्या होते हैं? ऐसे बांस जो होता है, बांस के ऐसे इस तरीके से बहुत सारी लकड़ियों को इस तरीके से रख के इनको बांध दिया जाता है, ठीक है। और इन्हें कहते हैं, इन पे लोग सामान रख के एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, ठीक है। Seventeen number question, who is regarding as the father of long distance radio transmission. तो लॉन्ग डिस्टेंस जो रेडियो के फादर पूछा गया है कि रेडियो को किसने शुरू किया, तो इनका नाम था गुग्लिमो मार्कोनी। क्या नाम था? Guglielmo Marconi. J L Baird, John Logie Baird ने किसका आविष्कार किया था? टेलीविज़न का। और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किसका किया था? टेलीफोन का, ठीक है। चलिए एटीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। Refer to the list and select the option, identify the means of mass communication. देखिए मास कम्युनिकेशन क्या होता है कि बहुत ज़्यादा लोगों के पास पूरे कंट्री में अगर हमें न्यूज़ फैलानी हो तो हम क्या करेंगे, सिनेमा का यूज़ करते हैं, इंटरनेट और साथ ही साथ एडवर्टाइजमेंट का। फैक्स और लैंडलाइन फ़ोन ये आपके क्या है, पर्सनल कम्युनिकेशन है, मतलब कि एक से दो लोगों के बीच में ये आपके बताए जाते हैं, ठीक है ना। क्या है, पर्सनल कम्युनिकेशन, ठीक है, पीसी। तो इसमें सही क्या होगा, वन टू एंड थ्री, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा A, one two and three. Nineteen number question है, which are the following the most expensive means of transport, यानी कि सबसे महंगा ट्रांसपोर्ट इसमें क्या है, तो ये है दोस्तों एरोप्लेन। एरोप्लेन से हम एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाते हैं, ठीक है, तो उसे कहते हैं इंटरनेशनल फ्लाइट। और अगर हम अपनी कंट्री में ही, इंडिया में ही रहते हैं, फ्लाइट से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो उसे हम कहते हैं डोमेस्टिक फ्लाइट, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने है, ये क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, देखिए लिखा है to look the new opportunity explorer travelled and distance land often discovering new nations, ठीक है, cultural and trade routes. One such explorer was X, he was born Venetian merchant who lived in thirteenth century. He travelled all the way from Europe to China and Mongolia. He wrote the travelogues describe his journey. तो देखिए ये थर्टीन सेंचुरी का एक आदमी है जो मर्चेंट था और साथ ही साथ इन्हें दुनिया में काफ़ी चीज़ों की खोज की और बहुत सारे रूट की खोज की, सी रूट की खोज की। तो ये कौन था? तो इसका नाम था मार्को पोलो। क्या नाम था? Marco Polo. तो मार्को पोलो कहाँ का था? इटली का था। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ये किस कंट्री का था, तो इटली का था ये। उसके बाद है क्रिस्टोफर कोलंबस, ठीक है, जिसे कहा जाता है कि अमेरिका की खोज इन्होंने ही की, तो ये था इटालियन, ये भी इटालियन था, इटली का था, ठीक है ना। और इसकी शिप का क्या नाम था? तो इसकी शिप का नाम था सेंटा मारिया। क्या नाम था? सेंटा मारिया। किसके? कोलंबस की जो शिप थी उसका नाम था सेंटा मारिया, ठीक है। फ्रेडिनेंड मैगलन ने बताया कि दुनिया गोल है, ठीक है। ये एक तरीके से जहाँ पे अपनी यात्रा शुरू करते फिर से वहाँ पे आ जाते, तो ये बताते कि दुनिया गोल है, ठीक है। फिर है यहाँ पे झैंग ही, तो झैंग ही कौन था? ये चाइना का था, ठीक है ना। फ्रेडिनेंड मैगलन आपका कहाँ था, किस कंट्री का? पुर्तगाल का, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। अब मार्को पोलो जो था ये, ये इटली का था, साथ ही साथ ये चाइना कैसे गया था? सिल्क रोड से, ठीक है ना, सिल्क रोड से ये गया था, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। कम्युनिकेशन सैटेलाइट आपकी कहाँ पे है, ठीक है ना, इसके बारे में बताना है, मैच द फॉलोइंग करना है। कम्युनिकेशन सैटेलाइट आप किससे करेंगे? तो इसको हम करेंगे ब्रॉडकास्ट इमेज एंड ऑडियो, यानी कि पहले को दूसरे के साथ हम मैच करेंगे। फिर है फर्स्ट मैकेनिकल कंप्यूटर किसने बनाया था? तो ये बनाया था चार्ल्स बेबेज ने, यहाँ पे हो जाएगा फोर। स्मोक सिग्नल हम किसके लिए यूज़ करते थे, ठीक है ना, तो टू सिग्नल डेंजर, डेंजर जब कोई खतरा आ जाता था तब हम इसका यूज़ करते, तो ये हो जाएगा थ्री नंबर। फिर है मॉडर्न कम्युनिकेशन, ये किससे हम करेंगे? टेलीविज़न एंड ईमेल, तो ये हो जाएगा one. Two four three one ये बनेगा टू फोर थ्री वन, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन पे आते हैं।
The British introduce the railway in the 1853, तो ये बिल्कुल ठीक बात है। इंडिया, इंडिया में रेलवे कौन लेके आया था? ब्रिटिश लेके आए थे। और पहली रेलगाड़ी चली थी मुंबई टू थाने। कहाँ पे चली थी? मुंबई टू थाने। कहाँ पे है ये? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो ये पहला स्टेटमेंट ट्रू है। फिर है कांडला, मोरमेगांव, चेन्नई द मोस्ट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल ठीक बात है। कांडला एयरपोर्ट आपका कहाँ पे? गुजरात में। मोरमेगांव कहाँ पे है? गोवा में। और चेन्नई एयरपोर्ट, चेन्नई जो आपका पोर्ट है ये चेन्नई में ही है। फिर है Mumbai was the first city India to have the metro service, नहीं ये गलत दे रखा है। इंडिया की पहली मेट्रो सर्विस वाली जो स्टेट, स्टेट है वो है कौन सा शहर है? कोलकाता। कोलकाता, कोलकाता में सबसे पहले मेट्रो आई थी इंडिया में। फिर astronaut use the rocket and submarines, नहीं सबमरीन का यूज़ नहीं करते हैं, ये स्पेसक्राफ्ट का यूज़ करते हैं इन स्पेस में, ठीक है ना। सबमरीन का यूज़ कौन करता है? नेवल ऑफिसर्स करते हैं, ठीक है। ट्रेवल अंडर वाटर यानी कि पानी के नीचे, तो इसमें पहला और दूसरा सही है, ठीक है, बाकी सब गलत हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सी चीज़ें सही हैं, क्रॉस वर्ल्ड में कौन सी नहीं हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले है the civilization believe to the birth place of the first writing system, यानी कि ऐसी सिविलाइजेशन जहाँ पे सबसे पहले राइटिंग हमें मिली थी, तो ये कौन सी है? मेसोपोटामिया। कौन सी है? मेसोपोटामियन, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे M E S O P O T A M I A N, Mesopotamian, ठीक है। फिर है option number B, object that space aid to the communication. Communication कैसे कहते हैं? स्पेस में सैटेलाइट से, सैटेलाइट, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा satellite, S A double T E सैटे एल, देखिए टी लिखा हुआ है, S A S A T E होगा, ठीक है ना, S A T E सैटे double L I T E, ठीक है, सैटेलाइट, ठीक है। तो ई यहाँ पे लिखा ही हुआ है। चलिए अब देखिए यहाँ पे है they invented picture based script called hieroglyphics, glyphics, ठीक है। तो ये था Egyptian, E G Y P T I A N, Egypt, Egypt. तो इजिप्ट आपका कहीं पे है ही नहीं, ठीक है। तो इसमें कौन सा नहीं मिलेगा? ऑप्शन नंबर सी। और देखिए जो मेसोपोटामिया था ये अभी किस कंट्री में है? ये है इराक में। इराक की कैपिटल क्या है? बगदाद, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। इसमें आपको बताना है कि इसमें सबसे पहला है मार्कोनी ने क्या बनाया था, तो रेडियो बनाया था। रेडियो आपका किस पे है, क्यू नंबर पे। फिर है which of this the invented Alexander Graham Bell ने बनाया था फ़ोन, तो ये कहाँ पे है, पी नंबर पे। तो आपका हो जाएगा वन का क्यू और टू का पी, वन का क्यू टू का पी, तो हो जाएगा option number C. Twenty five number question पे आते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन। देखिए मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट तीन तरीके के होते हैं, वाटर ट्रांसपोर्ट, लैंड ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो सबसे पहले है कनेक्ट्स कोलकाता एंड पेशावर, तो कोलकाता को पेशावर से कौन कनेक्ट करता है, तो आप जानते हैं ये कौन है, जीटी रोड। कौन सा है आपका, जीटी रोड। तो आर नंबर पे आपका कहाँ पे है जीटी रोड, एक तो है ऑप्शन नंबर बी में और एक ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन नंबर सी गलत, डी गलत, ठीक है। अभी हमें ये चेक करना है कि पी और क्यू में से कौन सा सही है, सॉरी ए और बी ऑप्शन में से कौन सा सही है। अब यहाँ पे आते हैं, मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट होना चाहिए, रोडवेज से है, सही बात है, और ये कोलकाता को करता है, तो आर का काम हमने कर लिया। अब आते हैं आ, क्या ये रोडवेज है, नहीं, ये वाटरवे है, ठीक है। तो ये वाटरवे है, नहीं वाटरवे नहीं है। तो वाटर में देखिए क्यू में आपका क्या है, स्वेज कैनाल, तो स्वेज कैनाल क्या करती है, रेड और मेडिटेरेनियन सी को कनेक्ट करती है, ठीक है। तो ये भी आपका ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो क्यू नंबर है वाटरवेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा है नो, लेकिन ये वाटर, तो क्या होगा, ओरिएंट एक्सप्रेस। ओरिएंट एक्सप्रेस क्या है, एक ट्रेन है, ठीक है, जो लैंड ट्रांसपोर्ट का आपका काम करती है, ठीक है। चलिए, तो ओरिएंट एक्सप्रेस आपका की है, क्या है, एक ट्रेन है, ये यूरोप में चलती है, ठीक है। और यहाँ पे पी नंबर पे है वाटरवे है, तो वाटरवे कौन सी है, ये आपकी हो जाएगी पनामा कैनाल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए तो दोस्त यहीं पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में लिख के बताइए, और फाइनली मिलते हैं अपने अगले चैप्टर में, ठीक है, चैप्टर नंबर इलेवन में इवोल्यूशन ऑफ मैनकाइंड। तब तक के लिए नमस्कार।